तो अगर तो आपके पने चनल सिविल इंजिनिंग जोब्स में तो कुछ कारणों के करणकल वीडियो नहीं आए पाई लेकिन आज दो वीडियो में आपके लिए लेकर है हूँ गोर्मेट जोब रहेंगी फ्रेशर्स के लिए वो जोब रहने वाली है तो इसमें सेलरी भी साफी जादा रिकॉर्मेंट में नहीं है तो कम्प्लीट वीडियो देखो उसमें मैं फुल डीटेल आपको दे देता हूँ कहां आपको एप्लाई करने है उनकी रिकॉर्मेंट के आए और आपको नोटिफेशन पीडियाफ कहां से मिलेगी सब डिरेक्ट लिंक आपको प्र काफी जाप से इनके नोट कि क्या रिकॉर्मेंट है क्या क्या चीज्चे वो सब हम बात अभी कर लेते हैं तो उसके लिए मैं आपको दिखाते जाता हूं सबस्दों तो यह ऐलेक्रिकल की आगे फिर हमारी मेकरिकल की तो जो cv की जाप स्यारी है वो अगर हम बात करें साल का probation period रहेगा मतलब दो साल आपको notice किया जाएगा प्रोपर से काम कर रहे हो नहीं कर रहे हो उसके बाद जब आपका probation period खतम हो जाता है तो आपकी salary 33,000 हो जाएगी और probation period में कितनी रहेगी 27,000 आपकी salary रहने वाली और दो साल का probation period रहेगा इसमें civil को आपको अगर आपने graduation degree की है मतलब B.E.T.E.C की है किसी भी अच्छे college से अगर आपकी civil में structural में है civil engineering में है तो आप इसके लिए eligible होते हो आप इसके लिए apply कर सकते हो और दूसरी job भी निकल रही है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ और इसमें आपका क्या होगा क्या इसमें आपका exam होने वाल दाल रही हूँ बागि अभी हम चलते हैं दूसरी job जो निकल के आ रही है उसके बारे में थोड़ा आपको बता देता हूँ तो recruitment आपने पहले बताई मैंने वह तो जूनियर इंजिनियर के लिए और यह जो दूसरी recruitment निकल के रही है वो है assistant engineer के लिए सेम आपकी राजस्तान ले सकते हो मैं description में link डाल रहा हूँ वहाँ जाके आप इनकी official website भी पहुंच सकते हो आप direct apply का link है मतलब आपको अगर exam पूर समझ आ गया notice आ गया कि क्या है job और क्या है उसकी चीजे तो आप direct जाके apply भी कर सकते हो वो भी description में link डाला ही हुआ हूँ बाकी इसकी PDF से भी notification डा टाइब कर लो और बैल आइकन दबा लो शाम को एक और वीडियो आने वाली या उसके लिए बैल आइकन जरूर दबा के रखो थैंक्यू वाइस